बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to Saba G Health and Beauty Tips. Saba G Health and Beauty Tips में आप तमाम दोस्तों का नई वीडियो में ढेर सारा खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे, अल्लाह पाक के फज़ल करम से खैरियत के साथ होंगे। कभी आपने सोचा है कि जब नाइट क्रीम में skin polish, skin whitening facials नहीं थे, तब खवातीन अपने रंग को किस तरीके से गोरा करती हैं? जब भी हम कभी अपनी नानी से, दादी से पूछते हैं तो हमें पता चलता है कि वो कुछ खास चीज़ों का इस्तेमाल करती थी, जिसमें ग्वार गंदल, बेसन, लीमू, टमाटर, दूध, दही और बलाई और गाची का नाम आता है, जिनकी सारी जिंदगी इस्तेमाल करने से भी कोई नुकसान नहीं होता और चेहरा सदाबहार जवान रहता है। अगर मैं आपको बिल्कुल ठीक बता रही हूँ तो आज की वीडियो में बताई जाने वाली पांच स्पेशल, सिंपल और home remedy के इस्तेमाल से, जो कि पुराने वक्तों में इस्तेमाल की जाती थी, बगैर किसी भी साइड इफेक्ट के, बगैर किसी भी केमिकल के इस्तेमाल से आप अपनी खूबसूरती को वापस ला सकते हैं जो कि खो चुकी है। अगर आप भी केमिकल्स इस्तेमाल कर करके थक चुके हैं तो आज की वीडियो में बताई जाने वाली इन पांच छोटी छोटी रेमेडीज का इकट्ठे इस्तेमाल कर लीजिए, जिसे आज के दौर में एक फेशियल का नाम दिया जाता है। बिना किसी भी नुकसान के अपनी खूबसूरती को घर पे रहते हुए चार चांद लगा सकते हैं। आपके चेहरे की रंगत को किस तरीके से ये बदल देती है और आप हमेशा के लिए कोरियन और जापानीज के सीक्रेट्स को भूल जाएंगे। देर न करते हुए हम रेमेडी नंबर वन की तरफ चलते हैं, जिसको एज अ क्लिनजर हम इस्तेमाल करेंगे। एक कटोरी में हम एक चम्मच लेंगे दूध का, एक चम्मच लेंगे दही का। दोनों चीज़ों को अपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। बहुत लंबे टाइम से मैंने अपनी स्किन की, अपने हैंड्स एंड फीट की कोई भी केयर नहीं की है। आपके सामने डलनेस आपको नजर आ रही है और ये इतनी ज्यादा गर्मी में कुछ भी लगाने को दिल नहीं करता। तो ये पांच रेमेडीज एक साथ आप इस्तेमाल कर लें। इस फेशियल के इस्तेमाल से आप अपने चेहरे की टैनिंग को इंस्टेंटली खत्म कर सकते हैं, चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं, स्किन के कलर को लाइट कर सकते हैं और चेहरे के दाग धब्बों को खत्म कर सकते हैं। तो देर न करते हुए आपने अभी इस वीडियो को देख के इन पांचों रेमेडीज को एक साथ फॉलो करना है। ये तमाम स्टेप्स आप अपने घर पे इजीली कर सकते हैं और इसके लिए आपको बाहर से, मार्केट से कोई भी चीज खरीदने की जरूरत नहीं रहेगी। क्लिनजिंग एक ऐसा मेथड है, एक ऐसा सीक्रेट है जिसके इस्तेमाल से अगर आप कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो होम बेस्ड है या फिर आप मार्केट से उसको खरीदते हैं, केमिकल वाला है, नेचुरल है, क्लिनजिंग करने के बाद जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो उसके रिजल्ट्स में आप वाज़ेह तौर पर फर्क देखेंगे। यहाँ पे अच्छे तरीके से आप अपने फेस को क्लीन करिएगा। स्पेशली इन रेमेडीज के इस्तेमाल से आप गर्मियों में बहुत ज्यादा फायदा हासिल कर सकते हैं। अच्छे तरीके से पांच मिनट के लिए आप अपने फेस को इससे क्लीन कर लीजिए। इससे क्या होता है कि जो अगर आप केमिकल का इस्तेमाल करते हैं तो उसको सिर्फ जितना टाइम बताया जाता है उतना ही टाइम इस्तेमाल किया जाता है, नहीं कि नेचुरल चीजों को जितना थोड़ा टाइम ज्यादा भी दे लिया जाए तो उसके फायदे ही होते हैं। पांच मिनट के लिए अच्छे तरीके से अपने चेहरे को क्लीन करिए। क्लीन करने के बाद हम एक्सफोलिएट करेंगे अपनी स्किन को। एक्सफोलिएट करने के लिए हमें सबसे अच्छा जो इंग्रेडिएंट है, जो पावरफुल इंग्रेडिएंट है स्किन को नेचुरली ब्लीच करने के लिए, स्किन कलर को लाइट करने के लिए, दाग धब्बों को, एक्नी पिंपल्स को खत्म करने के लिए, हम एक भर के चम्मच लेंगे बेसन का। उसमें एक चम्मच हम मिलाएंगे दूध का और एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे दही का। लास्ट पे मैं इसमें चंद कतरे इस्तेमाल करूंगी लेमन जूस के। आप लोगों को लेमन सूट नहीं करता तो आप इसको टोटली स्किप कर सकते हैं या फिर टमाटर का जूस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तमाम चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स करके एक्सफोलिएट करना है अपनी स्किन को। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इस सारे प्रोसेस में, इन तमाम रेमेडीज में जो मैंने दूध का इस्तेमाल किया हुआ है, ये रॉ मिल्क है, यानी कि कच्चा दूध है। ठीक है, अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद ये जो डीआईवाई आपका एक्सफोलिएटर बन के तैयार होगा, इसका मुकाबला मार्केट में बिकने वाला कोई भी एक्सफोलिएटर नहीं कर सकता। अच्छे तरीके से इससे अपने अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करना है। क्लिनजिंग के फौरी बाद जब हम अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं, जिससे हमारे डेड स्किन सेल्स जो होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं, हट जाते हैं, न्यू स्किन हमारी अपीयर होती है। और जब हम स्टेप थ्री में एक मास्क अप्लाई करेंगे जिसका इतना ज्यादा हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा ना कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे। और इसमें जितनी भी रेमेडीज हैं गर्मी के हिसाब से ये आपको बहुत ज्यादा फायदा देने वाली है। गर्मी में स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा पसीना आता है, स्किन बहुत ज्यादा हसास हुई होती है। अगर उसके ऊपर आप मजीद केमिकल वाला कोई फेशियल या स्किन पॉलिश अप्लाई करेंगे तो पैसे भी बर्बाद होंगे, स्किन को फायदा भी नहीं होगा और कोई वाइटनिंग भी आपको नहीं मिलेगी। यहाँ पे पांच ही मिनट के लिए आप अपनी स्किन को अच्छे तरीके से एक्सफोलिएट करिए। उसके बाद आपने ठंडे पानी से अपने चेहरे को वॉश कर देना है या पास आप एक टावल रखिए जिसकी मदद से आप अपने चेहरे को साफ करते जाएं। ठीक है, स्टेप थ्री में हम एक मड मास्क बना के तैयार करेंगे जो कि इस चलचलाती धूप में हमारी स्किन के ऊपर एक बहुत ज्यादा वाली टैनिंग हो जाती है, स्किन अनइवन हो जाती है, डार्क हो जाती है, डल हो जाती है, डिहाइड्रेट हो जाती है। तो अपनी स्किन को खूबसूरत बनाने के लिए, स्किन को स्मूथ बनाने के लिए, अपनी स्किन की जो रेडनेस है गर्मी की वजह से उसको खत्म करने के लिए ये मास्क इतना ज्यादा जबरदस्त है कि इसको आप डेली बेस पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपको फायदे ही देगा। इसमें जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है वो है मुल्तानी मट्टी, जिसे पहले वक्त में गाचनी या गाची बोला जाता था। इसमें हमने एक चम्मच ऐड किया मुल्तानी मट्टी का और दूध और दही मिला के अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद ये जो मास्क आपका बन के तैयार होगा, इसको आपने थोड़ा सा रनी रखना है। अगर आप इसको थिक रखेंगे बहुत जल्दी से ड्राई हो जाएगा, जो कि मैं नहीं चाहती, क्योंकि अगर आप इसको थोड़ा सा रनी रखेंगे ज्यादा टाइम के लिए आपकी स्किन के ऊपर रहेगा, ज्यादा अच्छे से आपकी स्किन को रिजल्ट्स मिलेंगे। तो उसके लिए बेस्ट है कि आप मार्केट में बिकने वाला कोई भी मुल्तानी मिट्टी का पैकेट या जार खरीद सकते हैं। इसमें ऑलरेडी ऐसे इंग्रेडिएंट्स आज के वक्त के हिसाब से ऐड किए जाते हैं कि आपकी स्किन को बहुत जल्दी से लाइट कर देते हैं, ब्राइट कर देते हैं। तो इसको कंप्लीटली ड्राई होने तक हम अपना चौथा स्टेप बना के तैयार कर लेते हैं। तो रेमेडी नंबर फोर में हमें चाहिए होगा फ्रेश एलोवेरा जेल। अगर आप मार्केट का एलोवेरा जेल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उससे भी आपको रिजल्ट अच्छे ही मिलेंगे अगर आपके पास अच्छा एलोवेरा जेल है। और अगर आप इसकी पहचान नहीं होती है तो एलोवेरा फ्रेश वाला जो है वो जिंदाबाद। अच्छे तरीके से एक लीफ को काट के कांटे उतारिए, पील ऑफ करके जेल को कलेक्ट कर लीजिए। इस जेल के अंदर आप एक कैप्सूल ऐड करेंगे विटामिन ई का और इसमें आप एक कैप्सूल के बराबर क्वांटिटी में ऐड करेंगे ग्लिसरीन। ठीक है, तमाम चीजों को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अगर ये मिक्स नहीं भी हो रहा तो आपने स्टेप नंबर फोर में इस मास्क को वॉश करने के बाद अपने हाथों के ऊपर, पाम के ऊपर लेके हथेलियों से अच्छे तरीके से जब आप इसको रगड़ेंगे, तमाम चीजें अच्छे तरीके से मिक्स भी हो जाएंगी और थोड़ी एक्टिवेट भी हो जाएंगी। अपने चेहरे को इससे आपने मॉइस्चराइज करना है, ठीक है। मॉइस्चराइज करने का मेरे पास ये तरीका है, ये नहीं कि आप इसको लगा के छोड़ दीजिए, क्योंकि इतनी ज्यादा गर्मी में अगर आप इसको लगा के छोड़ेंगे तो डेफिनेटली आपकी स्किन के ऊपर छोटे छोटे एक्नी बन सकते हैं। सो सिर्फ दस मिनट के लिए आप इसे अपने चेहरे के ऊपर हल्के हाथों से जेंटली मसाज करिए, पोर्स के अंदर ये अच्छे तरीके से जज्ब हो जाएगा। जितनी आपकी स्किन को जरूरत होगी उतना आपकी स्किन के अंदर चला जाएगा। उसके बाद आप इसको वाइप ऑफ कर देंगे। दस मिनट के मुसलसल मसाज करने से आपकी स्किन हल्की सी वार्म अप हो जाएगी, इतना प्यारा ग्लो आएगा, इतना पिंकिश सा ग्लो आएगा, आप देख के हैरान हो जाएंगे। फाइनली जो चीजें हमने इस्तेमाल की हैं स्किन के ऊपर ऑयलीनेस से फील होगी, तो इस ऑयल को कंट्रोल करने के लिए, खत्म करने के लिए सिंपली आपने अपने हैंड्स के ऊपर थोड़ा सा लेना है ग्राम फ्लोर यानी कि बेसन। कुछ भी चीज आपने ऐड नहीं करनी, इसको डायरेक्टली अपने थोड़े से वेट चेहरे के ऊपर, गीले चेहरे के ऊपर अप्लाई करना है। सिर्फ एक मिनट का हल्के हाथों से मसाज करना है और ठंडे चिल्ड वाटर के साथ फाइनली आप अपने चेहरे को वॉश कर दें। मैंने ये जितने भी स्टेप्स आपको करके दिखाए, लाइव करके दिखाए, कोई एडिटिंग नहीं है, जो भी रिजल्ट है एज इज हंड्रेड परसेंट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि जितनी भी इसमें चीजें हैं तमाम नेचुरल हैं, आपके घर पे अवेलेबल हैं, लेकिन इसके कॉम्बिनेशन से जो एक फार्मूला, एक फेशियल बनके तैयार होगा। अगर आपकी स्किन हाइपर पिगमेंटेशन फेस कर रही है, अगर आपके चेहरे पर डार्क स्पॉट हैं, एक्ने के निशान छूट गए हैं, स्किन पे टैनिंग है, अनइवन स्किन टोन है, डलनेस है, डार्कनेस है, तो ये फेशियल इन तमाम मसाइल को कवर करेगा। ये जितने भी स्टेप्स हैं इनको दोबारा से मैंने बना के अपने फेस का भी इससे फेशियल किया है, क्योंकि इतनी अच्छी चीज है स्पेशली समर में। तो एक लास्ट स्टेप जो आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने क्या कि एक बाउल में ठंडा चिल्ड वाटर आपने लेना है और कुछ सेकंड के लिए दो से तीन बार रिपीट करते हुए अपने फेस को अपने इस पानी के अंदर रखना है। तो आप एक इंस्टेंटली अपने चेहरे के ऊपर मैजिक देखेंगे जो कि आज से पहले आपको नजर नहीं आएगा। इन छह स्टेप्स को एक साथ फॉलो करिए, हफ्ते में एक बार लाजमी इसको इस्तेमाल करिए, इंशाल्लाह आपका चेहरा हमेशा के लिए खूबसूरत हो जाएगा, प्यारा हो जाएगा और आपके चेहरे से हर तरह का साइड इफेक्ट जो कि केमिकल से हुआ है वो हट जाएगा। होपफुली ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों से, अपने कजनों से, अपनी फैमिली के साथ। चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ। लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि अगर कुछ अलग करना है तो भीड़ से हट कर चलो। भीड़ हिम्मत तो देती है लेकिन शनाख्त छीन लेती है। इस लेसन पर गौर करिएगा जी, अमल करने की भी पूरी कोशिश करिएगा। इंशाल्लाह मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Saba G health and beauty tips. अल्लाह हाफिज़।